हाल ही में भारत के रक्षा मंत्री ने आठवीं आसियान रक्षा मंत्रियों की बैठक ASEAN defence minister meeting ADMM plus को संबोधित किया। ADMM plus ASEAN और उसके आठ संवाद भागीदारी देशों का एक मंच है। इस बैठक में भारत द्वारा समुद्री सुरक्षा पर चिंता जताई गई तथा हिंद प्रशांत क्षेत्र में नियम आधारित व्यवस्था का आह्वान किया गया। भारत ने दक्षिण चीन सागर में स्वतंत्र नौवहन का मुद्दा भी उठाया। दक्षिण चीन सागर के महत्वपूर्ण समुद्री गलियारों में चीन का प्रतिगामी व्यवहार संपूर्ण समुद्री सुरक्षा के समक्ष चुनौती बना है। हिंद प्रशांत क्षेत्र की शांति, स्थिरता, समृद्धि और विकास हेतु समुद्री संचार का शांतिपूर्ण उपयोग महत्वपूर्ण है। इस बैठक में आतंकवाद को वैश्विक शांति के समक्ष सबसे बड़ा खतरा बताया गया। भारत द्वारा हिंद प्रशांत क्षेत्र में क्षेत्रीय प्रभुता एवं सम्मान के लिए एक खुली और समावेशी व्यवस्था कायम करने, देशों की अखंडता, बातचीत के माध्यम से विवादों का शांतिपूर्ण समाधान और अंतर्राष्ट्रीय नियमों और कानूनों के पालन पर जोर दिया गया। भारत अंतर्राष्ट्रीय जलमार्गों में नौवहन, स्वतंत्र अबाधित वाणिज्यिक उड़ानों का समर्थन करता है। भारत हिंद प्रशांत क्षेत्र में अपने साझा दृष्टिकोण के कार्यान्वयन हेतु महत्वपूर्ण प्लेटफॉर्म के रूप में आसियान के नेतृत्व वाले तंत्र के उपयोग का भी समर्थन करता है। चीन संयुक्त राष्ट्र समुद्री कानून संधि या UN convention on the law of the sea, इसको यूएन क्लॉज भी बोल सकते हैं, में इस दक्षिण चीन सागर पर अपने दावे से संबंधित मामले को हार चुका है। उसने यूएन क्लॉज में एक और मामला दर्ज किया है तथा पांच अन्य देशों और चीन के मध्य आचार संहिता पर बातचीत चल रही है। लद्दाख सीमा पर भारत के साथ चल रहे संघर्ष के कारण दक्षिण चीन सागर मुद्दे पर भारत की राय को लेकर चीन बहुत अधिक चिंतित नहीं है। भारत द्वारा समुद्री मुद्दों पर चीन पर दबाव बनाए जाने की उम्मीद है। इसके अलावा भारत द्वारा अभी तक दक्षिण चीन सागर में अपने व्यापारिक हितों का विस्तार नहीं किया गया है, इसलिए यह भारत के लिए अमेरिका, जापान या ऑस्ट्रेलिया के समान किसी बड़े खतरे की बात नहीं है। हालांकि चीन भारत और अन्य शक्तियों जैसे क्वाड राष्ट्रों के साथ समन्वय में रुचि रखता है, क्योंकि इन देशों के मध्य हिंद प्रशांत क्षेत्र के लिए समावेशी नीतियों को शुरू करने के बारे में बातचीत चल रही है।
Stockholm International Peace Research Institute के अनुसार चीन की निर्धारित परमाणु नीति के तहत चीन के पास लगभग आठ से दस परमाणु पनडुब्बियां हैं, जो दस हज़ार किलोमीटर की दूरी तक मिसाइलों को दागने में सक्षम हैं। चीन जवाबी हमले की स्थिति में फायर ऑन वार्निंग नामक एक प्रणाली भी विकसित कर रहा है। अपनी भौगोलिक स्थिति के कारण दक्षिण चीन सागर रणनीतिक तौर पर अत्यधिक महत्वपूर्ण है, क्योंकि यह हिंद महासागर और प्रशांत महासागर को जोड़ने वाली एक कड़ी के रूप में कार्य करता है। व्यापार और विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन के अनुसार वैश्विक नौवहन का एक तिहाई हिस्सा इससे होकर गुजरता है, जिससे अरबों का व्यापार होता है, जो इसे एक महत्वपूर्ण राजनीतिक जल निकाय बनाता है। यह खनिज, हाइड्रोकार्बन, तेल और गैस से भी समृद्ध क्षेत्र है। चीन हिंद प्रशांत महासागर को एक ही क्षेत्र के रूप में मान्यता नहीं देता है, लेकिन वह दोनों महासागरों को अपने हितों के प्रमुख क्षेत्रों के रूप में मानता है। हिंद और प्रशांत महासागर हेतु चीन द्वारा दो अलग अलग रणनीतियाँ अपनाई जाती हैं। पश्चिमी प्रशांत क्षेत्र में चीन का मुख्य हित का इसकी एक पूर्ण स्पेक्ट्रम प्रभुत्व रणनीति द्वारा संचालित है। यह वह क्षेत्र है जहाँ चीन अपनी भौगोलिक सीमा का विस्तार करने के लिए अधिग्रहण जैसे शब्दों का उपयोग गैरेजोन संचालन के द्वारा करता है। हालांकि हिंद महासागर क्षेत्र में अपनी उपस्थिति और लाभ को धीरे धीरे बढ़ाने के लिए चीन हितधारक शब्द का उपयोग करता है। चीन न केवल सैन्य बल के बल से बल्कि बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के जरिए भी अपना प्रभाव बढ़ा रहा है। हालांकि भारत के संवेदनशील क्षेत्रों से चीन खुद को दूर रख रहा है, क्योंकि वह भारत को कोई भी ऐसा मौका नहीं देना चाहता जिस पर भारत द्वारा आपत्ति उठाई जाए। और यदि ऐसा होता भी है तो चीन चाहता है कि आक्रामक रुख भारत द्वारा ही अपनाया जाए, न कि चीन द्वारा। उत्तर अटलांटिक संधि संगठन या नाटो के देश चीन द्वारा ग्लोबल कॉमन्स को स्थापित करने हेतु अंतर्राष्ट्रीय आचार संहिता के उल्लंघन से नाखुश हैं। हाल ही में पहली बार आयोजित नाटो शिखर सम्मेलन में चीन को स्पष्ट रूप से सुरक्षा के संदर्भ में एक जोखिम के रूप में वर्णित किया है। चीन ऑस्ट्रेलिया और जापान का एक बड़ा व्यापारिक भागीदार है। कई जापानी उद्योगों के चीन में अपने विनिर्माण आधार स्थापित हैं। बहुत सारे अमेरिकी उद्योग चीनी कच्चे माल और आपूर्ति श्रृंखलाओं से भी जुड़े हुए हैं। इसके बावजूद क्वाड के सदस्य ऑस्ट्रेलिया और जापान ने एक संयुक्त बयान जारी कर कहा कि चीन उनके लिए एक खतरा है, क्योंकि चीन ने ऑस्ट्रेलिया को मिसाइल हमले की धमकी दी है।
ऑस्ट्रेलिया अब चीन को अपने उत्तरी हिस्से डार्विन बेस से हटाने की कोशिश कर रहा है। यूरोपीय संघ के देशों और यूनाइटेड किंगडम के चीन के साथ पुराने मैत्रीपूर्ण संबंध होने के बावजूद वे चीन को वैश्विक शांति और सुरक्षा के लिए खतरा मानते हैं। जी सेवन राष्ट्र जिस समस्या का सामना कर रहे हैं उसके दो पहलू हैं। पहला, दक्षिण चीन सागर और ताइवान के संबंध में चीनी सैन्य आक्रमण। ताइवान के हवाई क्षेत्र में चीन के विमान और लड़ाकू विमानों की घुसपैठ हो चुकी है। चीन अपने पुनः एकीकरण या ताइवान पर जबरन कब्जा करने हेतु दबाव बना रहा है। दूसरा वैश्विक सुधार का मुद्दा है। वैश्विक मंदी जिससे केवल चीन ने ही वापसी की है, इसके कारण संघर्षों पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया गया है। बड़े देश चीन को टक्कर देने की कोशिश कर रहे हैं। जी सेवन देशों की बिल्ड बैक बेटर पहल का उद्देश्य चीन के ट्रिलियन डॉलर के बेल्ट एंड रोड इंफ्रास्ट्रक्चर पहल को परिसंतुलित करना है। रूस मध्य एशिया में चीन के तेजी से बढ़ते प्रभाव से भी चिंतित चिंतित है, क्योंकि यह इस क्षेत्र में रूस के मजबूत प्रभाव को प्रभावित करेगा। अमेरिका या रूस जैसे देशों को विश्व व्यवस्था में चीन को पीछे छोड़ना होगा, जो कि एक सत्तावादी देश है। सिंजियांग, ताइवान, तिब्बत और दक्षिण चीन सागर के मुद्दे विश्व शांति के लिए एक बड़ा खतरा हैं। भारत को चीन का मुकाबला करने के लिए न केवल एक मजबूत सैन्य रणनीति जरूरी है, बल्कि इसे बुनियादी ढांचे के घटक, प्रौद्योगिकी से संबंधित पहलू सहित एक बहुआयामी दृष्टिकोण को अपनाने की भी आवश्यकता है। हिंद महासागर में भारत को अपनी प्रमुखता और मुखरता बनाए रखनी चाहिए तथा चीन को उन क्षेत्रों में काम करने से रोकना चाहिए जो भारत के लिए महत्वपूर्ण हैं। भारत को प्रशांत क्षेत्र पर अपना प्रभाव स्थापित करने के लिए अपने सहयोगियों के साथ सहयोग करने तथा संबंधों को सुधारने की आवश्यकता है, क्योंकि यह वह स्थान है जहां चीन की स्थिति अत्यधिक अस्थिर और संवेदनशील है। भारत की सामुद्रिक नीतियों का चीन की नीतियों के साथ तालमेल स्थापित करना होगा। अमेरिका के विरोध के बावजूद चीन इजराइल में एक बंदरगाह बनाने की योजना बना रहा है। चीन का एक बंदरगाह अफ्रीका के जिबूती तथा पाकिस्तान के ग्वादर, जो ईरान के भी करीब है, में स्थापित है तथा बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के जरिए चीन की पहुंच यूरोप में भी है। भारत की रणनीति को चीन के स्तर के उस प्रयास से मेल खाना होगा जो वह अफ्रीकी देशों में बुनियादी ढांचे के निर्माण में कर रहा है। आतंकवादियों के मध्य नेटवर्किंग का स्तर अब काफ़ी खतरनाक हो चुका है। केवल सामूहिक सहयोग से ही आतंकी संगठन और उनके नेटवर्क पूरी तरह से बाधित हो सकते हैं तथा अपराधियों की पहचान करके उन्हें आतंकवादी घटनाओं से आतंकवादी घटनाओं के प्रति जवाबदेह ठहराया जा सकता है। आतंकवाद को बढ़ावा देने, समर्थन करने और वित्त पोषित करने तथा आतंकवादियों को पनाह देने वालों के खिलाफ एक कड़े कदम उठाए जाने चाहिए।
रैनसमवेयर, वानाक्राई हमलों तथा क्रिप्टो करेंसियों की चोरी जैसे साइबर खतरों के मुद्दे एक बहुहितधारक दृष्टिकोण का आह्वान करते हैं, जो लोकतांत्रिक मूल्यों द्वारा निर्देशित हो तथा एक शासन संरचना के साथ खुला और समावेशी हो। इसके साथ साइबर स्पेस के भविष्य को संचालित करे। वर्तमान वैश्विक चुनौतियों का समाधान उन पुरानी प्रणालियों से नहीं किया जा सकता जिन्हें अतीत की समस्याओं के समाधान के तौर पर डिजाइन किया गया था। हिंद प्रशांत और दक्षिण चीन सागर क्षेत्र समुद्री सुरक्षा की चुनौतियों से संबंधित प्रमुख क्षेत्र है, जहां भारत और अन्य समान विचारधारा वाले देशों को समन्वित तरीके से कार्य करना होगा। दक्षिण चीन सागर व्यापक चर्चा का एक महत्वपूर्ण मुद्दा बना हुआ है। हालांकि भारत सहित कई देश अभी भी चीन से सीधे तौर पर भिड़ने के इच्छुक नहीं हैं।